हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका फ्रॉम माय किचन से। आज मैं एक अनोखी स्टफिंग वाला पराठा लेके आई हूँ। आपने अक्सर आलू, मूली और गोभी के ही पराठे खाए होंगे। कभी आपने गाजर के पराठे का नाम नहीं सुना होगा। आप सोच रहे होंगे, अरे भला ये भी कोई पराठा है? ये एक लाजवाब पराठा है। इसमें मैंने हरे पत्ते बहुत सारे डाले हैं, जैसे मेथी के पत्ते, धनिया के पत्ते और करी के पत्ते। तो गाजर के साथ इन सारी हरी पत्तियों के मेल से ये पराठा बहुत ही यूनिक बन गया है। बहुत ही हेल्दी और फाइबर रिच पराठा है ये। तो चलिए चलते हैं मेरे साथ मेरे किचन में। इस पराठे में ये मैंने एक मुट्ठी मेथी के पत्ते लिए हैं। ये गाजर है, तीन मीडियम गाजर लिए हैं। ये एक मीडियम प्याज है कटा हुआ, ये करी के पत्ते हैं, हरी मिर्च है, अदरक घिसी हुई है और ये धनिया के पत्ते हैं। ये दो पराठों का आटा है और ये एक चम्मच देसी घी है। ये कुछ मसाले हैं, ये Aamchoor है, नमक है, धनिया पाउडर और ये लाल मिर्च है। गाजर को मैंने कद्दूकस किया है पर उसका पानी नहीं निकाला क्योंकि उसमें ज़्यादा पानी नहीं है। ये थोड़ी ड्राई नेचर की गाजर है। इसमें मैंने मेथी डाल दी है और ये सारा सामान मिला दिया है और सब मसाले डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स किया है। ये हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। ये मैंने आटे का एक पेड़ा बेलना शुरू किया है। थोड़ा सा बेल के अब मैं इसमें स्टफिंग डाल रही हूँ। स्टफिंग मैं अच्छे से डाल रही हूँ। अब मैं इसको ड्राई आटा लगा के रोल कर दूँगी और मैंने गैस पर तवा रख दिया है गर्म होने। इसकी स्टफिंग का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है और ये बहुत टेस्टी है स्टफिंग भी खाने में। ये लीजिए पराठा रोल हो गया है। अब मैं इसको बस तवे पर डाल रही हूँ।
अभी आँच मैंने तेज़ कर दी है और इसको पराठे को फ्लिप कर दिया है। अब इसको मैं थोड़ा सा घी से साइड से और थोड़ा ऊपर से ड्रिज़ल करूँगी। आप चाहें तो ज़्यादा घी लगाएँ या चाहें तो रिफाइंड ऑयल लगाएँ। सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, अब खाने में देसी घी ही अच्छा लगता है। ये लीजिए, पराठा दोनों तरफ़ से सिक गया है। अब मैं दूसरा पराठा बेलने जा रही हूँ, वो भी इसी तरह से ही बेला है ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। इसमें जो एक्स्ट्रा आटा है ऊपर वो मैंने निकाल लिया है और इसको हाथ से थपथपा के अब मैंने बेल लिया है। इसको भी अब मैं वैसे ही करूँगी, थोड़ा सरफेस से और थोड़ा साइड से ड्रिज़ल करूँगी घी से। बीच बीच में मैं आँच कम कर रही हूँ। ये लीजिए, पराठा रेडी हो गया है। इसको आप अचार के साथ खाइए या चटनी या दही के साथ खाइए। मैं तो इसको आज चाय के साथ ही खा रही हूँ। आप इस तरह की स्टफिंग भी बना सकते हैं, इसमें पनीर भी डाल सकते हैं। ये सिर्फ मैंने स्टफिंग बना के दिखाई है, पराठा नहीं बनाया इसका। तो चलिए मिलते हैं अगली बार एक नई recipe के साथ। Stay happy, stay connected. Goodbye. Thank you for watching my video.